नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, DRDO भारतीय नेवी को एक ऐसा हथियार सौंपने जा रहा है जिससे चीन और पाकिस्तान की नेवी ही नहीं बल्कि चीन पाकिस्तान की थल सेना भी दहल जाएगी। और ये हथियार इतना बेहतरीन है कि पाकिस्तान तो छोड़ो, चीन भी थर थर कांपेगा इस हथियार के आगे। और इस हथियार को बेहतरीन बनाने के लिए इसमें बहुत ही अच्छी क्वालिटी की दो ऐसी तकनीकें लगाई गई हैं जिनकी वजह से यह हथियार और भी खूंखार बन जाता है। तो ये हथियार है कौन सा, सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है और बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता होगा कि मिसाइलों के मामले में क्रूज मिसाइलें सबसे अच्छी और सेनाओं की पसंदीदा मिसाइलें मानी जाती हैं। और क्रूज मिसाइलें इसलिए ज्यादातर सेनाओं की पसंदीदा मिसाइल होती हैं क्योंकि ये जमीन या फिर समुद्र से बहुत ही कम दूरी पर उड़ती हैं, बिना रडार सिस्टम की पकड़ में आए। और दूसरी बड़ी खासियत होती है इन मिसाइलों की, ये मिसाइल बहुत ही सटीक होती हैं और दुश्मन के रडार को चकमा देना और अपनी रफ्तार को मेंटेन करते हुए ये दुश्मन पर सटीक जा धमकती हैं और दुश्मन का पल भर में काम तमाम कर देती हैं दुश्मन के भनक लगे बिना। अब आप लोग कहेंगे कि हाइपरसोनिक मिसाइल को भी तो रडार सिस्टम इंटरसेप्ट नहीं कर सकता, तो हाइपरसोनिक मिसाइलों का इस्तेमाल सेना क्यों नहीं करती? तो आपको बता दूं, हाइपरसोनिक मिसाइल पहली बात तो ज्यादातर देशों के पास है ही नहीं, और दूसरी बात यह है कि हाइपरसोनिक मिसाइल ज्यादा महंगी भी पड़ती हैं क्रूज मिसाइलों के मामले में। और अब खबर निकल कर आ रही कि भारतीय DRDO cruise मिसाइल को SUBMARINE में लगाने जा रहा है। और जो खबर निकल कर आई है वो है कि DRDO एक ऐसी cruise मिसाइल पर कार्य कर रहा है जो SUBMARINE से भी हमला कर सकेगी। लेकिन बढ़िया बात यह है कि DRDO submarine launch cruise missile के भी दो वेरिएंट को तैयार कर रहा है, जिसमें पहला वाला वेरिएंट होगा दुश्मन की नेवी के लिए, दुश्मन के जो डिस्ट्रॉयर फ्रिगेट होते हैं उनको तबाह करने के लिए, और जो दूसरा वाला वेरिएंट होगा जो दुश्मन के बड़े-बड़े शहरों पर हमला करेगा, यानी कि सतह पर हमला करने वाला वेरिएंट। और आपको बता दूं, इन दोनों तरह की मिसाइलों में टेक्नोलॉजी का बहुत ही बड़ा फर्क होगा। देखिए, जो पहला वाला वेरिएंट होगा यानी कि submarine launch anti ship version, इसमें radio frequency terminal guided system का इस्तेमाल किया जाएगा और यही टेक्नोलॉजी चीन और पाकिस्तान की नेवी को बहुत ही आसानी से ट्रैक कर बिना उस जहाज को भनक लगे दुश्मन के जहाज को बहुत ही सटीकता से तबाह कर देगा। लेकिन जो दूसरा वाला वेरिएंट होगा यानी कि SUBMARINE से लॉन्च होकर सतह पर हमला करने वाला वेरिएंट, यह और भी खतरनाक होगा। और ये जो सतह पर हमला करने वाला वेरिएंट होगा, इसका काम होगा दुश्मन के बड़े-बड़े शहरों को तबाह करना और दुश्मन की छावनियों को बर्बाद करना। और इसलिए इस मिसाइल में इस्तेमाल होंगे इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सीकर्स, और इसी के साथ इसमें digital scene matching area core technology का इस्तेमाल किया जाएगा। वहीं submarine launch attack anti ship cruise missile और submarine launch land attack cruise missile, दोनों मिसाइलों की रेंज होगी 1500 किलोमीटर तक, यानी कि ये मिसाइल 1500 किलोमीटर तक दुश्मन को तबाह करेगी। और आपको बता दूं, क्रूज रेंज की मिसाइलों के मामले में इस मिसाइल की रेंज बहुत ही बेहतरीन है। और अब आप इन दोनों मिसाइलों के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें ताकि सभी लोगों को इस खबर के बारे में पता चल सके। और मैं हर रोज इस चैनल पर डिफेंस से जुड़ी खबरें लेकर आता हूं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि हर रोज आपको डिफेंस से जुड़ी खबरें मिल सकें। धन्यवाद।